Hi everyone, this is Parul, your faculty of reasoning. I welcome you all on Puzzle Pro. So last session में हम लोगों ने बात की थी एक IBPS PO mains, आपका जो 2019 का IBPS PO mains paper है उसका एक क्वेश्चन हमने लास्ट सेशन में सॉल्व किया था। वो जो क्वेश्चन था बहुत अच्छा क्वेश्चन था, जिसमें आपको बुक्स के नंबर ऑफ पेजेस दिए गए थे, वो जो नंबर ऑफ पेजेस थे उस पर कुछ ऑपरेशंस लगाए गए थे और फिर एक फाइनली कुछ कोड्स दिए गए थे। हर एक बुक का एक रिस्पेक्टिव कोड था। तो ऐसा कुछ क्वेश्चन था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, जिस भी स्टूडेंट ने वो नहीं देखा है ज़रूर देखे। लास्ट सेशन यही था इससे पहले, ठीक है। और उस क्वेश्चन को मैंने टेलीग्राम चैनल पर शेयर किया था। आज जो हम क्वेश्चन करने वाले हैं वो भी IBPS PO mains का 2019 का एक और सर्कल अरेंजमेंट है जो आज हम करेंगे। इस क्वेश्चन को भी मैं शेयर करूंगी टेलीग्राम चैनल पर, तो जो भी ज्वाइन नहीं है ज्वाइन हो जाए। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। प्लस अगर आप लोग सर्च कर सकते हैं at the rate Parul ma'am से, ठीक है, आप ज्वाइन हो जाएं ज़रूर। बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। This is your question. देखो क्या कहता है अब। कहता है seven persons P Q R S T U V of different ages six fifteen nineteen twenty three thirty forty five sixty are sitting in a circular table facing toward centre. कहता है सात लोग हैं, ठीक है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़, सर्कुलर टेबल पर बैठते हैं तो हमको क्या होता है, आदत होती है आठ पर्सन्स बनाने की, क्योंकि ज़्यादातर हम क्वेश्चन सोल्व करते हैं आठ पर्सन्स का। तो क्या होता है, हम लोगों ने ऊपर ऊपर से पढ़ लिया कि सेवन पर्सन बोला है, पर यहाँ पर हम क्या करते हैं, फाइनली बना देते हैं आठ पर्सन, ठीक है। तो फिर क्या होता है, बाद में जाके पता चलता है कि क्वेश्चन सोल्व नहीं हो पा रहा, कि हमने सारी कंडीशंस देख ली, सब कुछ लगा लिया, पर फिर भी नहीं हो पा रहा। फिर देखते हैं फर्स्ट लाइन से पढ़ना स्टार्ट करते हैं, अच्छा सेवन पर्सन दिया था। तो ये गलती बहुत बार हो जाती है, तो ध्यान रखना है सेवन पर्सन्स दिए हैं, उनकी एजेस दी हैं और ये सभी पर्सन सर्कुलर टेबल पर बैठते हैं, सभी के सभी सेंटर की तरफ फेस करते हैं, ठीक है। आगे देखो नोट दिया गया है। अब देखो एक और चीज़ है, ये क्वेश्चन आपके मेंस में पूछा गया था और दिखने में छोटा क्वेश्चन है, ठीक है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़, ऐसा नहीं होता कि मेंस में जितने भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं सभी के सभी क्वेश्चंस बड़े हों, ज़रूरी नहीं होता। वो छोटे क्वेश्चन, क्वेश्चन की लेंथ को छोटा करके बीच में कुछ ट्विस्ट ऐसा दे देता है जिससे थोड़ा सा उसका जो लेवल है, डिफिकल्टी लेवल बढ़ा देता है, ऐसा कुछ कर देता है। कई बार क्या होता है, सभी क्वेश्चंस आपको पता है पाँच नंबर के भी नहीं आते हैं। कुछ क्वेश्चंस क्या होते हैं, वो एक बड़ा सा आपको पजल देता है और एक क्वेश्चन पूछता है। कई बार क्या होता है, एक क्वेश्चन देता है जिसमें वो तीन क्वेश्चन दे देता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है उस टाइम पर कि अगर मान लो उसने आपको कोई लेंदी क्वेश्चन दिया, ठीक है, अब उसको देखो एग्जामिनर को पेपर थोड़ा डिफिकल्ट तो बनाना है, उसने क्वेश्चन दिया नॉर्मल लेवल का, ठीक है, पर दिया बहुत ज़्यादा लंबा, बहुत लंबा कि उसको सॉल्व करने में, सॉल्व हो जाएगा बट करने में बहुत बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, और क्वेश्चन दिया उसका सिर्फ एक ही। तो आपको इस पॉइंट पर भी बहुत स्मार्टली सोचना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन बहुत लेंदी नज़र आ रहा है, आप ऊपर ऊपर से पढ़ लो, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। प्रैक्टिस से आपको इतना तो पता चल ही जाता है कि क्वेश्चन किस तरीके का है, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि क्वेश्चन जो है इसमें जो अंदर चीज़ दी गई है ये क्वेश्चन लेंदी जाएगा बहुत ज़्यादा, और एक क्वेश्चन तो आप बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करें, इससे अच्छा आप दूसरा क्वेश्चन उठाए जिसमें तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है। तो इस पॉइंट पर भी आपको सोचना पड़ेगा। अब देखो नोट में क्या कहता है, no two consecutive letters are in alphabetical order. Letters यहाँ पर इसलिए किस लिए यूज़ किया गया है, पर्सन्स के लिए ही यूज़ किया गया है, क्योंकि पर्सन्स का नाम जो है वो किस फॉर्मेट में, लेटर फॉर्मेट में दिया गया है। तो कहता है कोई भी दो पर्सन साथ में नहीं आएंगे जिनके नाम कैसे हो, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, यानी कि पी जो है वो क्यू के साथ नहीं आएगा और जो क्यू है वो ना तो पी के साथ में आ सकता है ना ही आर के साथ में आ सकता है। नेक्स्ट देखो कहता है person's age must not be a multiple, must not be a factor और a multiple of the ages of their immediate neighbours. कहता है पर्सन की, किसी भी पर्सन की जो एज है ना वो फैक्टर और मल्टीपल नहीं होगा of the ages of their immediate neighbours. इसका मतलब क्या है, देखो फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ये तीन पर्सन हैं, ये एक पर्सन है ए, ठीक है, इसकी हम, हमें एज चाहिए है, और ये जो पर्सन है इसकी एज है एक्स, ये जो पर्सन है इसकी एज है वाई। तो कहता है कि ए की जो भी एज होगी वो एक्स या वाई की, एक्स और वाई दोनों के ही जो इमीडिएट नेबर्स हैं उसका क्या नहीं होना चाहिए, मल्टीपल या फैक्टर। इसकी जो एज होगी, ए की जो एज होगी वो एक्स और वाई की ना तो मल्टीपल होना चाहिए ना ही फैक्टर होना चाहिए। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब ये आपको थ्रू आउट याद रखना पड़ेगा। अगर आपने इस चीज़ को मिस कर दिया, अगर आप इस नोट को जो उसने मेंशन किया है इसको भूल गए तो फिर गड़बड़ हो जाएगी ना, ठीक है। अब आगे देखो, R sits immediate right of the person whose age is 15। R immediate right पर बैठता है उस पर्सन के जिसकी एज है 15। 15 के इमीडिएट राइट पर कौन आएगा, आर आएगा। सबसे पहले देखो हम लोग इसे नोट कर लेते हैं, 7 पर्सन है, याद रखना है, हमें बनाने हैं टोटल 7 पर्सन्स। तो ये हो गए हमारे 7 पर्सन, सभी के सभी क्या है, इनसाइड फेसिंग है, ये भी हमने बना दिया। और हम लोग कोशिश करेंगे कि एक ही फिगर में, एक ही केस में क्वेश्चन को जो है वो सॉल्व कर ले। अब कहता है आर जो है वो 15 के इमीडिएट राइट पर है, one person sits between T and R either left और राइट। तो हमें इंटरकनेक्शन मिल तो रहा है यहाँ पर दो सेंटेंसेस में, पर अब देखो टी और आर के लिए हमारे पास केसेस तो बनेंगे क्योंकि उसने बोला है आइदर लेफ्ट और राइट, हमें नहीं पता कौन सी डायरेक्शन में है। तो हम लोग चलो नोट कर लेते हैं, 15 के इमीडिएट राइट पर कौन है, आर, और आर और टी के बीच में एक पर्सन, तो दो केसेस बनेंगे, या तो टी आएगा यहाँ पर या फिर टी आ जाएगा आपका यहाँ पर, ठीक है।
आगे देखो क्या कहता है, one person sits between P and the person whose age is 6। एक पर्सन बैठता है पी और जिस पर्सन की एज है 6, आइदर लेफ्ट और राइट। अब यहाँ पर भी हमें नहीं पता, ठीक है, पी और 6 जिस पर्सन की एज है उनके बीच में भी एक पर्सन है, किसी भी डायरेक्शन से हो सकता है। Age of T is twice the age of the person who sits second to the right of T. T की जो एज है वो ट्वाइस है किसके, of the person who sit second to the right of T. T के सेकंड राइट पर जो पर्सन बैठता है, अभी देखो टी की दो केसेस बन रहे हैं यहाँ पर, हम लोग इसे यहाँ पर नोट कर लेते हैं कि टी के सेकंड राइट पर जो भी पर्सन आएगा ना, उसकी जो भी एज होगी, मान लो इसकी एज है एक्स, तो टी की एज कितनी हो जाएगी, टू एक्स हो जाएगी। तो अभी ठीक है, टी के सेकंड राइट पर जो भी पर्सन आएगा उसकी जो एज होगी उसकी ट्वाइस एज है किसकी, टी की, ठीक है। तो अब जरा देखो हमारे पास ये पूरा जो प्रॉपर हमें दिया गया है, एजेस दी गई हैं सभी पर्सन्स की, यहाँ से हमें क्या करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा। यहाँ से हमको चेक करना पड़ेगा ट्वाइस एजेस किस किस की है, यानी कि क्या क्या केस बन सकता है अभी टी और उसके सेकंड राइट पर जो पर्सन बैठेगा उनकी एजेस का। अब देखो 6 12 नहीं है, 15 30 दिया गया है, 19 23 45 60। तो हमें यहाँ पर दिख रहा है एक तो ये 15 30 और 60, ये तीन एजेस हैं, ठीक है। 15 का ट्वाइस है 30, 30 का ट्वाइस है 60, यानी कि यहाँ पर अब क्या क्या ऑप्शन हो सकता है। यहाँ पर अगर 15 आएगा तो यहाँ पर आ जाएगा 30, यहाँ पर 30 आएगा तो यहाँ पर 60, यानी कि टी की एज हो सकती है या तो 30 या 60, और टी के सेकंड राइट पर जो पर्सन आएगा उसकी 15 और 30 में से हो सकती है। तो हम लोगों ने इसे इतना नोट कर लिया। आगे देखो, difference between the age of immediate neighbours of V is more than 14, ठीक है। Difference between the age of immediate neighbours of V, V के जो इमीडिएट नेबर्स होंगे उनकी जो एजेस का क्या है डिफरेंस बोला है वो क्या होगा, greater than 14, more than 14, ठीक है, ये उसने बोला है। वी के जो इमीडिएट नेबर्स हैं, वी के जो इमीडिएट नेबर्स हैं उनकी एजेस का डिफरेंस जो है दोनों के वो 14 से ज़्यादा होना चाहिए, हमने इसे नोट कर लिया। आगे कहता है age of U must not be multiple of 10, U की जो एज है वो 10 का मल्टीपल नहीं होगा, यू की जो एज है वो 10 का मल्टीपल नहीं होगा, इसे हम हटा देते हैं। Sum of the ages of immediate neighbours of R is 34, जो आर के इमीडिएट नेबर्स हैं उनकी एजेस का सम है 34, ठीक है। आर हमारे पास यहाँ पर है, उसका एक इमीडिएट नेबर है जिसकी एज कितनी है 15, तो दूसरे की कितनी होगी, 34 में से 15 को सब्ट्रैक्ट कर लो, ठीक है। 34 में से 15 को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा, 19 आ जाएगा।
ठीक है, ये हमें पता चला। अब और आगे देखो, Q is younger than P, Q जो है वो P से छोटा है, यानी कि P की एज Q से बड़ी है, ये भी हमने नोट कर लिया। अभी यहाँ पर हम पूरा का पूरा जो क्वेश्चन है ना उसे तो हम नोट कर चुके हैं। अब देखते हैं कि कहाँ से क्वेश्चन को आगे बनाना है। अब बात तभी बनेगी जब हम T के जो दो केसेस दिए गए हैं एक को एलिमिनेट करें, ठीक है, और हमें T से रिलेटेड यहाँ पर ये इंफॉर्मेशन भी दिया गया है। सो, अब देखो T के सेकंड राइट पर जो भी पर्सन आएगा, T के सेकंड राइट पर जो भी पर्सन आएगा उसकी एज क्या होगी, 15 या फिर 30, ठीक है, 15 या फिर 30। अब 15 तो ऑलरेडी यहाँ पर आ चुका है, ठीक है, 15 तो ऑलरेडी यहाँ पर आ चुका है, तो यानी कि अगर 15 यहाँ पर है तो अगर T यहाँ पर होता तो हमें समझ में आता, ठीक है, तो T तो यहाँ पर है नहीं, इसका मतलब T के सेकंड राइट पर जो भी पर्सन आएगा उसकी एज 15 तो है नहीं, क्योंकि T वहां पर है नहीं। T के लिए दो केसेस है, या तो T यहाँ पर आएगा या फिर T आएगा आपका यहाँ पर। T के हमारे पास दो केसेस बनते हैं, तो 15 अगर यहाँ पर है तो उसके हिसाब से T आना चाहिए था यहाँ पर, जो कि है नहीं, तो यानी कि T के सेकंड राइट पर जो भी पर्सन आएगा उसकी एज 15 नहीं है, 30 है, ये समझ में आ गया, ठीक है। T के सेकंड राइट पर जो भी पर्सन आएगा उसकी एज 15 नहीं है, 30 होगी, ये कंफर्म हो गया। और T की फिर एज क्या हो जाएगी, 60 हो जाएगी, ठीक है। तो अब ज़रा देखो, अब हमारे पास T के जो दो केसेस हैं, अगर आपका जो T है वो यहाँ पर आता है और उसके सेकंड राइट पर कौन है, ये R है, तो R की एज कितनी, 30, अगर T यहाँ पर आता है तो। पर 30 क्या यहाँ पर आ सकता है, क्यों? क्योंकि 15 और R दोनों, अब देखो R की एज 30 अगर है तो उसका इमीडिएट नेबर एक कौन है, 15 है, ठीक है, एक उसका इमीडिएट नेबर 15 है, तो 30 उसका क्या हुआ, यहाँ पर देखो उसने क्या बोला था, मल्टीपल और फैक्टर नहीं होना चाहिए, तो 30 15 का क्या है, मल्टीपल ही तो है, ठीक है। तो यानी कि T इस जगह पर नहीं आ सकता क्योंकि T के सेकंड राइट पर एज आनी चाहिए 30, तो यहाँ पर वो नहीं आ सकता क्योंकि यहाँ पर 15 है ऑलरेडी, तो 15 और थर्टीन, 30 दोनों ही इमीडिएट नेबर्स नहीं हो सकते हैं। I hope इतना सभी को समझ में आया होगा। तो अब यानी कि ये समझ में आया कि T जो है वो आएगा यहाँ पर, T आपका आएगा यहाँ पर, और T के सेकंड राइट पर जो पर्सन आएगा उसकी एज होगी कितनी, 30, और T की खुद की एज हो जाएगी कितनी, 60, ठीक है। तो अभी तक सही चल रहा है। आपको इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना है, पर्सन की जो एज है वो फैक्टर और मल्टीपल नहीं होना चाहिए, इसका बहुत खास ध्यान रखना है।
इसको हम हटा देते हैं, जिस जिस चीज़ को हम लोग नोट कर चुके हैं उसे हम यहाँ से हटा देते हैं। 15 के इमीडिएट राइट पर आर, इसे भी कर चुके हैं। टी के सेकंड राइट पर जो पर्सन है उसकी एज, इसको भी हम लोग नोट कर चुके हैं। अब आगे देखते हैं कैसे करना है। हमें पता है कि कोई भी दो पर्सन्स कंजिक्यूटिव नहीं आएंगे अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में, ठीक है, तो ये भी हमको देखना है। अब यहाँ से एक चीज़ देखो, टेन का देखो यू की जो एज है ना वो टेन का मल्टीपल नहीं होनी चाहिए, तो यानी कि इस थर्टी की जगह पर यू नहीं आ सकता है, हमें ये पता है, ठीक है। और कुछ हम कर सकते हैं इसका यू का कोई लेना देना यहाँ पर। अब देखो, हाँ एक और चीज़ है, टी के साथ में एस नहीं आ सकता, एस टी आर के साथ में भी एस नहीं आ सकता, तो यहाँ पर हमारी एस की जो काफ़ी सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं वो कैंसिल हो सकती हैं, ठीक है, क्योंकि उसने बोला है ना अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में नहीं आना चाहिए, तो एस ना तो यहाँ पर आ सकता है ना यहाँ पर आ सकता है, टी के साथ में भी नहीं आएगा एस। देखो यहाँ पर एस जो है वो आर और टी दोनों के साथ में ही नहीं आ सकता है ऊपर, तो एस के लिए ये जगह कैंसिल, ये जगह कैंसिल, are के साथ में भी एस नहीं आ सकता, ये जगह भी कैंसिल, तो ये सारी कैंसिल हो चुकी हैं। देखो ये जगह कैंसिल है, ये भी यहाँ पर भी एस नहीं आ सकता है, यहाँ पर भी एस नहीं आ सकता है, यहाँ पर टी है, यहाँ पर आर है, तो एस के लिए दो जगह बचती हैं, या तो एस आएगा यहाँ पर या फिर एस आएगा यहाँ पर, ठीक है। अब और हम क्या कर सकते हैं, हमें दिया गया है पी और सिक्स के बीच में, यानी कि जिस पर्सन की एज सिक्स है उसके बीच में एक पर्सन है। अब ये भी नहीं पता, उसने बोला आइदर लेफ्ट और राइट बोला था, ठीक है। तो अब देखो सिक्स कहाँ पर आ सकता है, सिक्स कहाँ पर आ सकता है, क्या यहाँ पर? अब हम सब जगह पर देखो पॉसिबिलिटीज, अब ये कैसे पता चलेगा कि सिक्स कहाँ पर आएगा, ये पता चलेगा यहाँ फैक्टर और मल्टीपल वाली चीज से। सिक्स यहाँ पर नहीं आ सकता, क्यों? क्योंकि थर्टी और सिक्सटी उसके क्या है, इमीडिएट नेबर्स एजेस, ठीक है। अगर सिक्स आप यहाँ पर बनाते हो तो थर्टी और सिक्सटी उसके इमीडिएट नेबर्स, तो उसकी एज क्या हो जाएगी, फैक्टर हो जाएगी ना थर्टी और सिक्सटी की, तो यानी कि सिक्स यहाँ पर नहीं आ सकता। सिमिलरली सिक्स यहाँ पर भी नहीं आ सकता, क्योंकि सिक्स यहाँ पर किसका इमीडिएट नेबर है, थर्टी का है ना, तो सिक्स थर्टी का क्या है, फैक्टर है अगेन, तो सिक्स यहाँ पर नहीं आ सकता, यहाँ पर नहीं आ सकता। अब यहाँ पर ऑलरेडी फिफ्टीन है, यहाँ पर सिक्सटी है, यहाँ पर नाइनटीन है, सिक्स के लिए एक ही जगह बचती है, यानी कि आर की जो एज है वो सिक्स होगी, ठीक है। और देखो उसके इमीडिएट नेबर्स है फिफ्टीन और नाइनटीन, उसके इमीडिएट नेबर्स हैं फिफ्टीन और नाइनटीन, ठीक है। तो अभी सिक्स जो है इसका क्या है, फैक्टर नहीं है, ना फिफ्टीन का है ना ही नाइनटीन का है, ठीक है। तो अब ये हो गया, तो पी को भी हम ढूंढ सकते हैं, पी और सिक्स के बीच में एक पर्सन, सिक्स यहाँ पर है, एक छोड़कर यहाँ पर टी है ऑलरेडी, तो पी जो है वो कहाँ पर आ जाएगा, इस जगह पर। एक मिनट, इसको हम लोग हटा देते हैं सिक्स को।
अब देखो सिक्स यहाँ पर है तो पी कहाँ पर आएगा, एक छोड़कर यहाँ पर टी है तो पी आ जाएगा यहाँ पर इस जगह पर। और देखो हमने यहाँ पर एस को नोट किया हुआ है कि इन दो जगह पर आ सकता था, तो पी यहाँ पर आ गया तो एस यहाँ पर आ जाएगा, यानी कि एस की एज कितनी है, एस की जो एज है वो कितनी है, थर्टी है। टी के सेकंड राइट पर एस बैठता है। अभी इतना क्वेश्चन हम कर चुके हैं। अब देखो हमारे पास क्या बचता है, हमारे पास कितने पर्सन्स हो चुके हैं, कितनी एजेस हो चुके हैं, हम वो सब देखते हैं। पी यहाँ पर आ चुका है, क्यू बचता है, ठीक है, क्यू बचता है, पी क्यू आर यहाँ पर आ चुका है, एस भी आ चुका है, टी भी आ चुका है, और आपका बचता है यू और बचता है वी। ये तीन पर्सन्स बचते हैं। और एजेस कौन कौन सी बचती हैं, देखो थर्टी, सिक्सटी, नाइनटीन, सिक्स, फिफ्टीन ये हो चुके हैं, सिक्स फिफ्टीन हो चुका है, नाइनटीन हो चुका है, एक ट्वेंटी थ्री बचता है एज और फोर्टी फाइव बचता है, ये दो एजेस बचती हैं, बाकी सभी हो चुकी हैं, ठीक है। ट्वेंटी थ्री और फोर्टी फाइव ये दो एजेस बचती हैं। तो अब देखो एजेस दो ये बचती हैं और ये तीन पर्सन है, तो पहले एजेस का ही देख लेते हैं। अब देखो एजेस कहाँ कहाँ पर बचती है, एक तो ये पी की एज डिफाइंड नहीं है और एक यहाँ पर जो भी पर्सन आएगा इस जगह पर इसकी एज डिफाइंड नहीं है, बाकी सब जगह पर एज डिफाइंड है। तो यानी कि ट्वेंटी थ्री और फोर्टी फाइव कहाँ पर आ सकता है, यहाँ पर आ सकता है, ठीक है। पी और इस पर्सन के पास आएगा ट्वेंटी थ्री और फोर्टी फाइव, बट अभी यहाँ से भी हम कुछ कर नहीं सकते। उसने बोला है पी की एज क्यू से ज़्यादा है, तो क्यू के लिए नहीं पता। देखो क्यू तो फिर इस जगह पर भी आ सकता है, क्यू इस जगह पर भी आ सकता है, क्योंकि फिर पी को हम ट्वेंटी थ्री फोर्टी फाइव में से कुछ भी दे सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ से क्वेश्चन नहीं होगा, यहाँ से देखते हैं आप ज़रा। अब यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है आगे सोल्व होगा, इस जो नोट में उसने सबसे पहला नोट दिया था ना अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर वाला, वहाँ से होगा, ठीक है। अब अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग ज़रा देखो, आर के साथ में क्यू नहीं आना चाहिए, क्यू ना तो यहाँ पर आ सकता है फिर ना ही यहाँ पर आ सकता है, ठीक है। क्यू के लिए ये दोनों जगह कैंसिल हो गई, क्यू यहाँ पर नहीं आ सकता, आर के साथ में क्यू नहीं आएगा, तो क्यू के लिए अब देखो कौन सी जगह बचती है। सभी के सभी जगह पर हम पर्सन्स नोट कर चुके हैं, एक अकेली ये जगह बचती है जहां पर क्यू आ सकता है, ठीक है, क्योंकि आर का इमीडिएट नेबर क्यू नहीं होगा। अब क्यू को हम प्लेस कर चुके हैं, अब देखते हैं यू और वी के लिए। अब यू कहाँ पर आएगा, देखो टी के साथ में यू नहीं आना चाहिए, टी यहाँ पर है तो टी के साथ में ये जो नाइनटीन है यहाँ पर यू नहीं आ सकता, तो यू कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर एक यही जगह बचती है, ठीक है। फिर अब वी जो बचता है वो वी आ जाएगा यहाँ पर, यानी कि वी की एज कितनी है, वी की जो एज है वो है नाइनटीन।
तो इतना क्वेश्चन हम कर चुके हैं। अब देखो, अब हम देख सकते हैं पी की एज जो है उसने बोला है क्यू से ज़्यादा है, ठीक है। अब पी की एज क्यू से ज़्यादा है तो अब हमारे पास जो दो एजेस बचती हैं वो यही बचती हैं 23 और 45। अब हमें पता चल गया कि पी को हमें देना है कितना एज, पी की एज है 45 और क्यू की एज कितनी है, 23 एज है। तो ये क्वेश्चन जो है ये यहाँ पर अब सॉल्व हो चुका है, ठीक है। अब वो आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछे आप इजीली आंसर कर सकते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा देखो डिफिकल्ट था नहीं इसको, ये जो क्वेश्चन है आपको 2 नंबर में हो सकता है या 3 नंबर में ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है अगर इस लेवल का क्वेश्चन पूछा जाता है तो, ठीक है। सो I hope आज के सेशन में जो हमने ये क्वेश्चन किया है आप सभी को समझ में आया होगा। ये सेशन जब भी मैं टेलीग्राम पर शेयर करूंगी साथ में आपको एक क्वेश्चन भी शेयर कर दूंगी, ठीक है। सो I hope आप सभी को समझ में आया होगा। सो मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में। Take care everyone.